पंजाब सरकार में मंत्री नवजोज सिंग सिद्धू पर माफी मांगने का बड़ा दबाव स्वामवार को होने वाली राजे कैबिनेट बैठक में उठ सकता है सिद्धू का मुद्ध सिद्धू ने कहा था मेरे कैप्टन राहूल गांदी हैं अमरिंदर सेना के एक कैप्टन थे कहा जा रहा है कि नवजोज सिंग सिद्धू इस बैठक में शामिल नहीं होंगे बात्रूम में आग लगा कर खुद की लेली जान नौर्थ दिल्ली के शास्वी नगर इलाके में रवीवार को एक शक्स ने अपने घर के अंदर खुद को आग के हवाले कर दिया जियां आपको बता दें मोके पर पहुची पुलिस को सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है जिसमें उस शक्स ने कर्ज, आर्थिक तंगी, परवारिक तानाव और जिन्दगी से तंग आकर खुद खुशी जैसा कदम उठाने की बात भी लिखी है पुलिस इस मामले की जाज करने में जुटी है दिल्ली में तेज रफ्तार मर्सेडिस का कहर फल विक्रेता को रेडी समेत मारी टक्कर द्वारका सेक्टर साथ में एक टेज रफ्तार मर्सेडिस ने रविवार आधी रात एक फल विक्रेता की रेडी को जोड़दा टक्कर मार दी इस टक्कर में फल विक्रेता की मोके पर ही मोत हो गई दिल्ली में सोमवार को पानी में अमोनिया के बढ़ते इन इलाकों में होगी पानी की कम सप्लाई बता दें के इन में गोल मार्किट, कनाड प्लेस, मंदिर मार्क, तिलक मार्क, आदर्श नगर साथ ही आसपास के कहीं इलाके भी इसमें शामिल है वहीं पानी की जरूरत होने पर वाटर टेंग मंगवाने के लिए इन नमबरों पर संपर्ग भी किया जा सकता है नमबर है 23747568 23360683 तोनाली बेंद्रे भारत लोटी चहरे पर दिखी अपने देश आने की मुस्कान जियां आपको बताते हैं कि बॉलिवुट की मशूर अदाकारा सोनाली बेंद्रे भारत वापस आ गई है मुंबई एरपोर्ट पर सोनाली 3 दिसंबर की सुबा देखी गई है इस मोके पर उनके साथ उनके पती गोल्डी बहल भी मौजूद थे वे पहले कुछ महीनों से न्यू योक में कैंसर का इलाज करवा रही थी साबुन मेवे की दुकान में मिले सीक्रेट लोकर 25 करोड कैश बरामद जियां आपको बताते हैं कि चाननी चोक इलाके में साबुन और मेवे की दुकान में चापा डाला गया है औस्टेलिया नहीं इंग्लैन में खेलेगी टीम इंडिया वीराट को हराने का प्लैन त्यार कहने को तो टीम इंडिया औस्टेलिया के दोरे पर गई है लेकिन उसे वहां इंग्लैन में खेलने का एसास होने वाला है इस हफ्ते 390 रुपे कम हुई सोने की कीमत चांदी का भाव 890 रुपे गिरा रिसेप्शन में हाई हील्स उतार, स्पोर्ट शूस पहन कर नाची दिपी का पादुकोन ताजा और नई जानकारी प्राप्त करने के लिए सस्क्राइब, शियर और लाइक करना ना भूले ताथ ही नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको समय समय पर हमारी नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे